Good morning to all of you. मैं Shakeel Ahamad, सहायक आचार्य, वनस्पति शास्त्र, शहीद कैप्टन रिपुदमन सिंह, राजकीय महाविद्यालय, सवाई माधोपुर। आज हम अध्ययन करेंगे paper second, ecology and phytogeography के टॉपिक पारितंत्र की संरचना व कार्य के बारे में। इस टॉपिक में हम पारिस्थितिक तंत्र क्या है, इसकी विशेषताओं, पारिस्थितिक तंत्र की संरचनाओं और पारिस्थितिक तंत्र के कार्यों के बारे में अध्ययन करेंगे। पारिस्थितिक तंत्र शब्द एच जी टैंसले द्वारा दिया गया। पारिस्थितिक तंत्र को पारितंत्र या इकोसिस्टम भी कहा जाता है। ईपी ओडम को पारितंत्र पारिस्थितिकी का पिता कहा जाता है, फादर ऑफ इकोसिस्टम इकोलॉजी। अब हम देखते हैं कि ये पारितंत्र यानी कि इकोसिस्टम क्या है। तो प्रकृति में सजीव भी रहते हैं और प्रकृति के निर्जीव घटक या अजैविक घटक भी है। ये सजीव घटक और निर्जीव घटक है वो एक दूसरे से स्वतंत्र नहीं रहते हैं, अपितु ये एक दूसरे के साथ में परस्पर क्रिया करते रहते हैं और इनकी क्रिया से एक जटिल तंत्र का निर्माण होता है। यह जटिल तंत्र ही पारिस्थितिक तंत्र है। इसे एक उदाहरण से हम समझें तो हम देखते हैं कि जैसे हरे पादप है जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन खुद बनाते हैं। ये पादप प्रकृति से CO2 और जल ग्रहण करते हैं और कार्बनिक खाद्य पदार्थ का निर्माण करते हैं। इस क्रिया में ये बाई प्रोडक्ट के रूप में ऑक्सीजन गैस निकालते हैं।
इन पादपों को दूसरे जीवों द्वारा यानी कि शाकाहारियों द्वारा भोजन के रूप में ग्रहण किया जाता है और शाकाहारियों को मांसाहारी जीव भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। इस प्रकार हमने देखा कि प्रकृति के ये सजीव और निर्जीव यानी कि जैविक और अजैविक घटक परस्पर निरंतर क्रियाशील रहते हैं और इनके परस्पर निरंतर क्रियाशील रहने से, एक दूसरे के साथ में अनन्य क्रिया करते रहने से एक जटिल तंत्र का निर्माण हो जाता है, जो पारिस्थितिक तंत्र कहलाता है। जैसे वन पारिस्थितिक तंत्र, फॉरेस्ट इकोसिस्टम, समुद्र पारिस्थितिक तंत्र, ओशियन इकोसिस्टम, मरुस्थलीय पारिस्थितिक तंत्र, डेजर्ट इकोसिस्टम, घास स्थल पारिस्थितिक तंत्र, ग्रासलैंड इकोसिस्टम आदि। अब हम देखते हैं कि जो ये पारिस्थितिक तंत्र है उसकी विशेषताएँ क्या-क्या है। तो पहली विशेषता है कि पारिस्थितिक तंत्र का विकास सरलता से जटिलता की ओर होता है। शुरुआत में बनने वाला पारिस्थितिक तंत्र उसकी संरचना की दृष्टि से काफ़ी सरल होता है, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाता है वैसे वैसे पारिस्थितिक तंत्र में नए जीवों का समावेश होता जाता है और पारिस्थितिक तंत्र जटिलता की ओर बढ़ता जाता है। दूसरी विशेषता है कि पारिस्थितिक तंत्र की जो संरचना है वो उस पारिस्थितिक तंत्र में पाई जाने वाली जैव विविधता यानी कि जीवों के प्रकार, जीवों की विविधता पर निर्भर करती है। जो जटिल पारिस्थितिक तंत्र है उसमें जातीय विविधता, स्पीसीज डाइवर्सिटी अधिक पाई जाती है, जबकि सरल पारिस्थितिक तंत्र में जातीय विविधता भी कम पाई जाती है। तीसरा पॉइंट देखते हैं, पारिस्थितिक तंत्र की कार्य प्रणाली। तो पारिस्थितिक तंत्र की जो कार्य प्रणाली है वह दो बातों पर निर्भर करती है। पहली बात है पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह है, यानी कि पारिस्थितिक तंत्र में किस प्रकार से ऊर्जा एक पोषण स्तर के जीवों से अगले पोषण स्तर के जीवों तक पहुंचती है। और दूसरा जैव भू रासायनिक चक्रण, बायो जियोकेमिकल साइकिल, यानी कि रासायनिक पदार्थों का प्रकृति और जीवों के मध्य निरंतर चलने वाला चक्रण। ये दो बातें, यानी कि ऊर्जा प्रवाह और जैव भू रासायनिक चक्रण, पारिस्थितिक तंत्र की कार्य प्रणाली का निर्धारण करते हैं। अगली विशेषता है कि पारिस्थितिक तंत्र में होमियोस्टेसिस की प्रवृत्ति पाई जाती है, यानी कि यदि हम प्रकृति में पाए जाने वाले पारिस्थितिक तंत्रों के साथ में किसी भी प्रकार की कोई छेड़छाड़ नहीं करे, किसी भी प्रकार का कोई डिस्टरबेंस नहीं करे, तो पारिस्थितिक तंत्र में स्वयं नियंत्रण करने की क्षमता पाई जाती है। पारिस्थितिक तंत्र सेल्फ रेगुलेटरी होता है, यह अपना नियंत्रण, अपना सामंजस्य खुद बिठा लेता है। अगली विशेषता है कि पारिस्थितिक तंत्र स्थायी भी हो सकते हैं और अस्थायी भी हो सकते हैं। जैसे हम फसल के खेत को देखें तो यह किस प्रकार का पारिस्थितिक तंत्र है? इसका जवाब होगा, यह एक अस्थायी पारिस्थितिक तंत्र है। क्यों? क्योंकि हम फसल बोते हैं, फसल बड़ी होती है, उसका खुद का पारिस्थितिक तंत्र बनता है, खेत का खुद का पारिस्थितिक तंत्र बना, एक निश्चित समय बाद में हमने फसल को काट दिया, यानी कि हमने पारिस्थितिक तंत्र को समाप्त कर दिया। तो इस प्रकार से फसल का खेत एक अस्थायी पारिस्थितिक तंत्र हुआ, जबकि फॉरेस्ट, ओशियन, डेजर्ट, ग्रासलैंड ये सभी परमानेंट इकोसिस्टम स्थायी पारिस्थितिक तंत्र के उदाहरण हैं। इनका अस्तित्व लंबे समय तक बना रहता है। अगली विशेषता है पारिस्थितिक तंत्र की कोई निश्चित सीमा नहीं होती है। प्रकृति में हम यह नहीं बता सकते हैं कि अमुक पारिस्थितिक तंत्र यहाँ से प्रारंभ हुआ और यहाँ जाकर के समाप्त हो गया और इसके बाद में अगला पारिस्थितिक तंत्र शुरू हो गया, ऐसा हम बिल्कुल नहीं बता सकते। प्रकृति में विभिन्न पारिस्थितिक तंत्रों की सीमाएँ एक दूसरे को अतिव्यापित करती है। अगली विशेषता है कि जो पारिस्थितिक तंत्र है वो एक ओपन।
तंत्र है। खुला तंत्र किसे कहेंगे? खुला तंत्र वह तंत्र होता है जिसमें ऊर्जा और अन्य पदार्थों का तंत्र के अंदर प्रवेश हो जाए और तंत्र से बाहर भी ये निकल सके। तो हमारा जो इकोसिस्टम है वो भी एक ओपन इकोसिस्टम है, क्योंकि इसमें ऊर्जा का प्रवेश और अन्य पदार्थों का प्रवेश भी होता है, साथ ही साथ इनकी हानि भी होती रहती है। अगली विशेषता है पारिस्थितिक तंत्र का आकार निश्चित नहीं होता है। यह काफ़ी छोटा भी हो सकता है और पारिस्थितिक तंत्र काफ़ी बड़ा भी हो सकता है। जैसे हम देखें, एक ओशियन के बारे में बात करें, एक समुद्र के बारे में बात करें, तो इसका आकार काफ़ी बड़ा होता है। यह काफ़ी बड़ा इकोसिस्टम है, एक मेगा इकोसिस्टम का उदाहरण है ये। इसके विपरीत पानी की एक बूंद भी एक पारिस्थितिक तंत्र हो सकती है। अब हम अध्ययन करते हैं पारिस्थितिक तंत्र के आकार के बारे में, यानी कि इसकी साइज के बारे में। तो जैसा मैंने बताया कि पारिस्थितिक तंत्र का कोई निश्चित आकार नहीं होता है, यह काफ़ी छोटा हो सकता है या काफ़ी बड़ा हो सकता है। आकार के आधार पर हम पारिस्थितिक तंत्र को चार प्रकारों में बांट सकते हैं। पहला मेगा इकोसिस्टम, इसका आकार काफ़ी बड़ा होता है, काफ़ी विस्तृत इकोसिस्टम है ये, और इसका एग्जाम्पल है ओशियन। अगला है मैक्रो इकोसिस्टम, इसका आकार मेगा इकोसिस्टम से छोटा होता है और इसका एग्जाम्पल है फॉरेस्ट। माइक्रो इकोसिस्टम, जो माइक्रो इकोसिस्टम है वह मैक्रो इकोसिस्टम की अपेक्षा छोटा होता है, जैसे एक तालाब पारिस्थितिक तंत्र, एक पौंड इकोसिस्टम। और अंतिम और सबसे छोटा इकोसिस्टम है नैनो इकोसिस्टम। इसका उदाहरण है अ ड्रॉप ऑफ वाटर, पानी की एक बूंद। पानी की एक बूंद भी एक क्या है, एक इकोसिस्टम हो सकती है। इसके बाद में हम देखते हैं पारिस्थितिक तंत्र के प्रकार। तो हम पारिस्थितिक तंत्र को मुख्य रूप से मोटे-मोटे तौर पर दो प्रकारों में बांट सकते हैं, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र और कृत्रिम पारिस्थितिक तंत्र। फर्स्ट ऑफ ऑल प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र, नेचुरल इकोसिस्टम।
तो ऐसे पारिस्थितिक तंत्र जो प्रकृति द्वारा नियंत्रित होते हैं, प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र कहलाते हैं। मनुष्य का इनके नियंत्रण में कोई हस्तक्षेप, कोई योगदान नहीं होता है। आवास के आधार पर जो प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र है, उन्हें दो प्रकारों में बांट सकते हैं। नंबर एक, स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र, टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, और नंबर दो, जलीय पारिस्थितिक तंत्र, एक्वाटिक इकोसिस्टम। स्थलीय पारिस्थितिक तंत्र की बात करें तो ये पारिस्थितिक तंत्र स्थल पर पाए जाते हैं, जैसे वन पारिस्थितिक तंत्र, फॉरेस्ट इकोसिस्टम, घास स्थल पारिस्थितिक तंत्र, ग्रासलैंड इकोसिस्टम, मरुस्थल पारिस्थितिक तंत्र, डेजर्ट इकोसिस्टम। ये सभी इकोसिस्टम कहाँ पर पाए जाते हैं? स्थल पर पाए जाते हैं। दूसरा प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र है एक्वेटिक इकोसिस्टम, जलीय पारिस्थितिक तंत्र। तो ऐसे पारिस्थितिक तंत्र जो जलीय स्थानों पर पाए जाते हैं एक्वेटिक इकोसिस्टम कहलाते हैं। और एक्वेटिक इकोसिस्टम भी दो प्रकार के होते हैं। पहला अलवणीय जल पारितंत्र, फ्रेश वाटर इकोसिस्टम, और सेकंड है लवणीय जल पारितंत्र, मराइन इकोसिस्टम। तो जल जो अलवणीय जल पारितंत्र है, ये पारितंत्र अलवणीय जल के स्रोतों में पाए जाते हैं और इन्हें भी हम दो प्रकार से बांट सकते हैं, दो प्रकारों में बांट सकते हैं कि पानी ठहरा हुआ है या पानी बहता हुआ है। जब पानी बहता हुआ होता है तो ऐसे पारिस्थितिक तंत्र को लोटिक इकोसिस्टम कहते हैं, जैसे स्प्रिंग इकोसिस्टम, नदी इकोसिस्टम, रिवर इकोसिस्टम और स्ट्रीम इकोसिस्टम, झरने का इकोसिस्टम वगैरह। दूसरा लैंटिक इकोसिस्टम, ये इकोसिस्टम ठहरे हुए जल के स्रोतों में पाए जाते हैं, जैसे पॉन्ड इकोसिस्टम, तालाब पारिस्थितिक तंत्र, लेक इकोसिस्टम, झील पारिस्थितिक तंत्र, स्वाम्प इकोसिस्टम, दलदलीय स्थान पारिस्थितिक तंत्र। उसके बाद में हमने देखा था जलीय पारिस्थितिक तंत्र को लवणीय और अलवणीय में बांटा था। तो अलवणीय जल पारिस्थितिक तंत्र, सॉरी लवणीय जल पारिस्थितिक तंत्र तो ये पारिस्थितिक तंत्र ऐसे पारिस्थितिक तंत्र है जो लवणीय जल में पाए जाते हैं, जैसे marine ecosystem, sorry ocean ecosystem, समुद्र पारिस्थितिक तंत्र और ज्वार नद मुख पारिस्थितिक तंत्र, एस्चरी इकोसिस्टम। एस्चरी या ज्वार नदमुख क्या है? नदियाँ जब बहती हुई समुद्र में जाकर मिलती है तो जो दोनों का संगम स्थल होता है वह ज्वार नदमुख कहलाता है। और ज्वार नदमुख की एक सबसे बड़ी विशेषता की बात करूँ तो ज्वार नदमुख वाले क्षेत्र में जो बायोडाइवर्सिटी है वो नदी और समुद्र दोनों की अपेक्षा ज़्यादा पाई जाती है। पारिस्थितिक तंत्र के प्रकारों के बाद में हम देखते हैं पारिस्थितिक तंत्र की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ इकोसिस्टम। पारिस्थितिक तंत्र की संरचना में दो घटक होते हैं। पहला घटक है जैविक घटक, बायोटिक कंपोनेंट, और दूसरा घटक है अजैविक घटक, एबायोटिक कंपोनेंट। तो पहले बात करते हैं जैविक घटकों के बारे में। ये पारिस्थितिक तंत्र के जीवित घटक होते हैं। इन घटकों को दो प्रकारों में हम बांट सकते हैं। पहला प्रोड्यूसर या उत्पादक और दूसरा कंज्यूमर या उपभोक्ता। तो प्रोड्यूसर या उत्पादक पारिस्थितिक तंत्र के ऐसे सजीव घटक है जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, यानी कि ऑटोट्रॉपिक होते हैं, स्वपोषी होते हैं। ये प्रकाश संश्लेषण अथवा रसायन संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाते हैं, जैसे प्रकाश संश्लेषी पादप और रसायन संश्लेषी तथा प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी जीवाणु। उसके बाद में उपभोक्ता। तो ये पारिस्थितिक तंत्र के ऐसे सजीव घटक है जो अपना भोजन खुद नहीं बना सकते। ये भोजन के लिए प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप पर या अप्रत्यक्ष रूप से उत्पादकों पर निर्भर करते हैं। जो उपभोक्ता है वो मुख्य रूप से दो प्रकार के हैं, एक मैक्रो कंज्यूमर गुरु उपभोक्ता और दूसरा माइक्रो कंज्यूमर सूक्ष्म उपभोक्ता। गुरु उपभोक्ता क्या है, मैक्रो कंज्यूमर क्या है? ये जीवित पौधे या जंतुओं से भोजन प्राप्त करने वाले उपभोक्ता है। ये भोजन को पहले ग्रहण करते हैं, फिर अपने शरीर में उसका पाचन करते हैं। First ingest then digest.
जो गुरु उपभोक्ता है, वो मुख्य रूप से तीन प्रकार के हैं। प्राथमिक उपभोक्ता, प्राइमरी कंज्यूमर, ये शाकाहारी जीव होते हैं और उत्पादकों से अपना भोजन डायरेक्टली प्राप्त करते हैं, जैसे गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरी है, ऊँट है, गधा है। सेकेंडरी कंज्यूमर, द्वितीयक उपभोक्ता, ये मांसाहारी जीव होते हैं और ये शाकाहारियों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, जैसे कुत्ता है, बिल्ली है, लोमड़ी है आदि जीव। शीर्षस्थ उपभोक्ता या टॉप कंज्यूमर, ये ऐसे जीव हैं जो प्रकृति में दूसरे जीवों को मारकर खा सकते हैं, लेकिन प्रकृति में इनको खाने वाला कोई भी इनका प्राकृतिक उपभोक्ता नहीं होता है, जैसे शेर, चीता, बाज, मोर आदि। गुरु उपभोक्ता के बाद में देखते हैं सूक्ष्म उपभोक्ता या माइक्रो कंज्यूमर। ये मृत पादप या जंतु शरीर का अपघटन करने वाले जीव हैं। ये भोजन का पहले पाचन करते हैं, फिर उसका अवशोषण करते हैं, यानी कि फर्स्ट डाइजेस्ट then ingest. इस कारण इन्हें परासरण जीवी ऑस्मोट्रॉप भी कहा जाता है, जैसे कवक है, जीवाणु है आदि। सजीव घटकों के बाद में हम देखते हैं पारिस्थितिक तंत्र के अजैविक घटक, निर्जीव घटक, अबायोटिक कंपाउंड कंपोनेंट। पारिस्थितिक तंत्र के ये निर्जीव घटक होते हैं और मुख्य रूप से इन्हें तीन प्रकारों में बांट सकते हैं। नंबर एक, जलवायुीय घटक। ये जलवायु से संबंधित घटक है, जैसे लाइट, एयर, रेन, मॉइस्चर आदि। सेकंड है इनऑर्गेनिक कंपोनेंट, अकार्बनिक घटक। ये पारिस्थितिक तंत्र के अकार्बनिक घटक है, जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, नाइट्रेट हुआ, sulphate, nitrogen, oxygen, carbon monoxide आदि। तीसरा है कार्बनिक घटक, ऑर्गेनिक कंपोनेंट। ये पारिस्थितिक तंत्र के कार्बनिक घटक है, जैसे प्रोटीन हुआ, लिपिड है, कार्बोहाइड्रेट है, एटीपी है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्लोरोफिल है, डीएनए है, आरएनए आदि।
अब हम देखते हैं पारिस्थितिक तंत्र के कार्यों के बारे में। तो पारिस्थितिक तंत्र के मुख्य रूप से दो कार्य हैं। पहला तो बताया ऊर्जा का प्रवाह है और दूसरा आपको बता चुके हैं जैव भूरासायनिक चक्रण। तो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह की बात करें तो पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का एकमात्र स्रोत सूर्य है। पृथ्वी पर आने वाली कुल सौर ऊर्जा का औसतन एक से दो परसेंट भाग ही हरे पादपों द्वारा प्रकाश संश्लेषण में प्रयुक्त होता है। हरे पादपों द्वारा जो प्राप्त की गई जो ये ऊर्जा है, जिसे ये अपने शरीर में कार्बनिक पोषक पदार्थ के रूप में संग्रहित कर लेते हैं, यह ऊर्जा खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल के माध्यम से पारिस्थितिक तंत्र के अन्य जीवों को प्रवाहित होती है। पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा प्रवाह की विशेषताओं के बारे में देखते हैं। तो नंबर एक विशेषता है कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्रवेश, स्थानांतरण, रूपांतरण और वितरण ऊष्मागतिकी के थर्मोडायनेमिक्स के दो मूलभूत नियमों के अनुसार होता है। ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम के अनुसार और ऊष्मागतिकी के दूसरे नियम के अनुसार। ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम क्या कहता है कि ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न ही नष्ट किया जा सकता है, इसे एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित किया जा सकता है। तो प्रकृति में जब ऊर्जा का प्रवाह होता है तो उसमें भी इसी नियम का अनुसरण होता है, यही नियम फॉलो होता है। सूर्य की प्रकाश ऊर्जा को पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा रासायनिक ऊर्जा में अपने शरीर में बाँध लेते हैं। फिर यह ऊर्जा जो रासायनिक ऊर्जा है वो एक जीव से दूसरे जीव को स्थानांतरित होती रहती है और इन विभिन्न जीवों द्वारा इस ऊर्जा को ऊष्मा के रूप में भी त्याग दिया जाता है। तो क्या हुआ कि इस ऊर्जा को न तो बनाया न नष्ट किया, अपितु एक रूप से दूसरे रूप में रूपांतरित कर दिया गया है। ऊष्मागतिकी का दूसरा नियम, इस नियम के अनुसार एक जीव से दूसरे जीव में जब ऊर्जा का स्थानांतरण होता है तो इस दौरान जीव की उपापचयी क्रियाओं द्वारा कुछ ऊर्जा का ऊष्मा के रूप में क्षय हो जाता है। इस कारण से जो खाद्य श्रृंखला में उच्च पोषण स्तर पर विद्यमान जो जीव है उनको ऊर्जा निरंतर कम प्राप्त होती जाती है।
अगली विशेषता देखते हैं कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का जो प्रवाह है वो हमेशा यूनिडायरेक्शनल होता है, एक दिशीय होता है। ऊर्जा का जो प्रवाह है वो उत्पादकों से उपभोक्ताओं की ओर होता है। ऊर्जा कभी भी उपभोक्ताओं से उत्पादकों की ओर स्थानांतरित नहीं होती है। ऊर्जा प्रवाह की अगली विशेषता देखें तो हम देखते हैं कि पारितंत्र में ऊर्जा के प्रवाह के दौरान ऊर्जा में निरंतर कमी आती जाती है और ऊर्जा का यह प्रवाह लिंडेमैन के पारिस्थितिक दशांश के नियम के अनुसार होता है। इस नियम के अनुसार कोई भी जीव अपने द्वारा प्राप्त की गई कुल ऊर्जा में से औसतन 10 परसेंट से अधिक ऊर्जा अपने शरीर के निर्माण में प्रयुक्त नहीं कर सकता। इस 10 परसेंट के अतिरिक्त जो 90 परसेंट ऊर्जा बची है, उसे वह जीव ऊष्मा के रूप में श्वसन और अन्य मेटाबॉलिक क्रियाओं में नष्ट ह्रास कर देता है। अर्थात खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा प्रवाह के दौरान एक पोषण स्तर से अगले पोषण स्तर में केवल 10 प्रतिशत ऊर्जा ही प्रवाहित होती है। शेष 90 परसेंट एनर्जी उस पोषण स्तर पर ऊष्मा के रूप में ह्रास हो जाती है। खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह भोजन के रूप में होता है। खाद्य श्रृंखला का प्रत्येक स्तर पोषण स्तर कहलाता है। खाद्य श्रृंखलाओं के प्रकार, तो खाद्य श्रृंखला तीन प्रकार की है, चारण खाद्य श्रृंखला, परजीवी खाद्य श्रृंखला और अपरदी खाद्य श्रृंखला। चारण खाद्य श्रृंखला देखें, ग्रेजिंग फ़ूड चेन, तो इस प्रकार की खाद्य श्रृंखला प्रत्यक्ष रूप से सौर ऊर्जा पर निर्भर करती है। यह खाद्य श्रृंखला हमेशा हरे पादपों से प्रारंभ होकर शाकाहारी जीवों से होते हुए मांसाहारी जीवों पर जाकर के समाप्त हो जाती है। जैसे एक खाद्य श्रृंखला की बात करूं मैं, घास, उसको खाएगा खरगोश, उसको खाएगी लोमड़ी और उसको खा जाएगा शेर। तो यह खाद्य श्रृंखला कैसी है? एक चारण खाद्य श्रृंखला है। इसका प्रारंभ कहाँ से हुआ? हरे पादपों से हुआ, उत्पादक से हुआ। और कहाँ पर समाप्त हुई? शाकाहारियों से होते हुए मांसाहारियों पर समाप्त हुई। इस जो खाद्य श्रृंखला की विशेषता देखो तो एक और विशेषता है, इसमें जीवों का आकार देखो, घास छोटी, खरगोश उससे बड़ा, लोमड़ी उससे बड़ी और शेर उससे भी उससे भी बड़ा। यानी कि यह खाद्य श्रृंखला छोटे जीवों से प्रारंभ होकर बड़े जीवों पर समाप्त हो रही है।
दूसरी खाद्य श्रृंखला है पैरासिटिक फ़ूड चैन, परजीवी खाद्य श्रृंखला। यह खाद्य श्रृंखला प्रत्यक्ष रूप से सौर ऊर्जा पर निर्भर है। यह खाद्य श्रृंखला परपोषी से परजीवी की ओर अग्रसर होती है। यह खाद्य श्रृंखला बड़े जीवों से प्रारंभ होकर के छोटे जीवों पर समाप्त होती है। जैसे एक एग्जांपल देखें, वृक्ष, उस पर कई सारे पक्षी रहते हैं और उन पक्षियों पर कई सारे परजीवी रहते हैं। तो इस खाद्य श्रृंखला में क्या देखा कि यह खाद्य श्रृंखला बड़े जीवों से प्रारंभ होकर के छोटे जीवों पर समाप्त हुई और यह खाद्य श्रृंखला प्रत्यक्ष रूप से किस पर निर्भर है? सौर ऊर्जा पर। तीसरी है डेट्राइटस फ़ूड चैन, अपर्दी खाद्य श्रृंखला। यह खाद्य श्रृंखला प्रत्यक्ष रूप से सौर ऊर्जा पर निर्भर नहीं है, अप्रत्यक्ष रूप से सौर ऊर्जा पर निर्भर है। यह खाद्य श्रृंखला अपरद से प्रारंभ होती है और अपरद को खाने वाले अपरद भक्षी जीवों से होती हुई अपरद भक्षी जीवों का भक्षण करने वाले जीवों पर समाप्त हो जाती है। अपरद क्या है? जो जीवों के, पेड़ पौधों के जो मृत अवशेष है वो अपरद है। जैसे एक खाद्य श्रृंखला की बात करूँ तो मृत मैंग्रोव की पत्तियाँ, इनको जीवाणु या कवक खाते हैं। उन जीवाणु कवक को एफिड, मोलस्कन या केकड़े खाते हैं। उन्हें छोटी मछलियाँ खा जाती है और उन्हें पक्षी खा जाते हैं। खाद्य श्रृंखला के बाद में हम देखते हैं खाद्य जाल, फ़ूड वेब। तो क्या प्रकृति में विभिन्न खाद्य श्रृंखलाएँ अलग अलग ऑपरेट होती है अलग अलग काम करती है? तो इसका जवाब होगा नहीं। प्रकृति में विभिन्न खाद्य श्रृंखलाएँ विभिन्न पोषण स्तरों पर एक दूसरे से जुड़ी हुई है और इस प्रकार से एक जटिल जाल का निर्माण हो जाता है, जिसे ही खाद्य जाल कहा जाता है। और खाद्य जाल के माध्यम से प्रकृति में जीवों को भोजन की चॉइस मिल जाती है। एक से अधिक प्रकार का भोजन प्राप्त करने के अवसर उन्हें प्राप्त हो जाते हैं। पारिस्थितिक तंत्र का जो दूसरा कार्य था वो था जैव भूरासायनिक चक्रण। जैव भूरासायनिक चक्रण क्या है? विभिन्न रासायनिक तत्वों का पर्यावरण और जीवों के मध्य एक चक्रीय परिभ्रमण चलता है। ये रासायनिक तत्व प्रकृति से जीवों में जाते हैं और जीवों की मृत्यु के बाद में या जीवों की क्रियाओं के द्वारा, उपापचय क्रियाओं के द्वारा वापस प्रकृति में आते जा, आ जाते हैं और इस प्रकार से ये दोनों के मध्य इनका चक्रीय परिभ्रमण चलता रहता है, जिसे जैव रासायनिक चक्र कहते हैं। इसके, इसे हम शॉर्ट रूप में देखेंगे।
यह तीन प्रकार का है, गैसीय चक्र, जलीय चक्र और अवसादी चक्र। गैसीय चक्र में क्या पढ़ेंगे? गैसों का पर्यावरण और जीवों के मध्य होने वाला चक्रीय परिभ्रमण। जलीय चक्रण में जल का पर्यावरण और जीवों के मध्य होने वाला चक्रीय परिभ्रमण है। और अवसादी चक्र क्या है? खनिज तत्वों का पर्यावरण और जीवों के मध्य होने वाला चक्रीय परिभ्रमण अवसादी चक्र कहलाता है। जैसे फास्फोरस चक्र है, सल्फर चक्र है आदि। थैंक्स.